class 9th के सभी विद्यार्थी ध्यान दीजिए, आज हम आपकी कक्षा 9वीं हिंदी का वार्षिक परीक्षा का सेट सी का पूरा सॉल्यूशन देखने वाले हैं। आप बिल्कुल भी चिंता मत करिए, यही प्रश्न आपके वार्षिक पेपर में आएंगे। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला प्रश्न पढ़ते हैं। माखनलाल जो चतुर्वेदी हैं उनके काव्य का जो मूल स्वर क्या है? राष्ट्रीयता और देश प्रेम। ग्राम श्री कविता के रचनाकार है सुमित्रा नंदन पंत। रसात्मकम वाक्यम काव्यम, इसकी परिभाषा किसकी है ये? ठीक है, तो आचार्य विश्वनाथ की। महादेवी ने पुरस्कार में मिला चांदी का कटोरा किसे दे दिया? ठीक है, सरदार पटेल को दिया था। चलिए इसके बाद है उपसर्ग। उपसर्ग कहाँ प्रयुक्त होते हैं? जो उपसर्ग है वो कहाँ पर लगते हैं? तो आप सब जानते हैं उपसर्ग होता है शब्द के पहले। मृदुला गर्म की रचना कौन सी है? मेरे संग की औरतें। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब क्वेश्चन नंबर 2 में है रिक्त स्थान। ठीक है, आप बिल्कुल भी चिंता मत करिए, यही प्रश्न आपके हुबहू परीक्षा में आने वाले हैं। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 2 है, सोने का घड़ा शराब से भरा हो तो भी रिक्त स्थान निंदा करेंगे सज्जन। ठीक है, वीर रस का जो स्थायी भाव है, वीर रस, इसका स्थायी भाव होता है उत्साह। चरण सरोज पखारन लागा, ठीक है, इसमें कौन सा अलंकार है? यहाँ पर मिस्टेक हो गया, इसमें क्या है, कौन सा यहाँ पर अलंकार है? अलंकार है तो यहाँ पर कौन सा अलंकार है? रूपक अलंकार है। दो बैलों की जो कथा है वो गद्य की कहानी विधा की रचना है, कहानी। रेल शब्द विदेशी शब्द है क्योंकि अंग्रेजों के द्वारा रेल का परिवहन चलवाया गया था। मेरे संग की औरतें की लेखिका कौन है? तो मृदुला गर्ग। चलिए अब है सही जोड़ी बीजक, तो बीजक का जाएगा कबीर दास। श्रृंगार रस का स्थायी भाव हो गया रति। चांदी का कटोरा, ठीक है, चांदी का कटोरा महात्मा गांधी।
सलीम सलीम अली वर्ल्ड वाचर विद्यालय में दीर्घ संधि है और इस जल प्रलय में इसका आ जाएगा फणीश्वर नाथ रेणु। तो यहाँ पर छठा हो गया। अब है एक वाक्य में उत्तर, ठीक है। फिर मैं आपको बता रहा हूं, जो बच्चे वास्तव में अच्छे अंक प्राप्त करना चाह रहे हैं इस पेपर को जरूर ध्यान से कवर करिएगा। बहुत सारे प्रश्न पेपर में आने वाले, यही वो पेपर आपका परीक्षा में आने वाला है। चार सेट है ए बी सी डी, चारों सेटों को आपको कंप्लीट करना, फिर आपका एक नंबर भी नहीं कटेगा, ठीक है, एक नंबर का भी रोंग नहीं जाने वाला है। रसखान किसके भक्त थे? श्री कृष्ण के। स्थायी भाव को जगाने वाले तथा उद्दीपित करने वाला करने वाले का रस क्या कहलाता है? ठीक है, विभाव। कहानी के कितने तत्व माने गए हैं? तो कहानी में छह तत्व माने गए हैं। कितने? छह तत्व। मनोयोग का संधि विच्छेद क्या है? मना धन योग। अलंकार का तद्भव शब्द क्या है? अलंकार का है अंधेरा। जर्नल मिठेया का चित्र किसने मंगाया था? तो लेखिका बहन रेणु ने। लेखिका बहन। अब है सत्य सत्य। माखनलाल चतुर्वेदी को देश की आज़ादी के लिए जेल जाना पड़ा था, ठीक है, तो वो जेल गए थे देश की आज़ादी के लिए माखनलाल चतुर्वेदी, इसलिए सत्य हो गया है। दोहा जो है मात्रिक छंद है, बिल्कुल सही है। किसी घटना को आंखों से देखे वर्णन को रिपोर्ताज कहेंगे, ये बात भी आपकी सत्य है। रात दिन में तत्पुरुष समास है, असत्य हो गया है। लेखक रेणु जी के बाद देखने अकेले ही निकल पड़े थे, ठीक है, तो यहाँ पर ये असत्य हो गया है। और अंतिम जो है वो ये शंकर लड़कियों के छात्रावास में ताक झाँक करता था, तो ये बिल्कुल सत्य है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर छः से दो दो नंबर के क्वेश्चन आंसर शुरू हो चुके हैं, ठीक है। भक्ति काल को हिंदी साहित्य का स्वर्णयुग क्यों कहते हैं? प्रगतिवादी काव्य की विशेषताएं बतानी है, ठीक है। किसी भी व्यक्ति की पहचान उसके कुल से होती है ना उस, या उसके कर्मों से, तर्क का सहित दीजिए।
गांव को मरकत डिब्बे सा खुला क्यों कहा गया है? ठीक है, कवि ने पीपल को ही बड़ा बुजुर्ग क्यों कहा है? सुमित्रा नंदन पंत की दो रचनाएं, कवि रसखान का कला पक्ष, ठीक है, काव्य की परिभाषा लिखिए और उसके भेद, रूपक अलंकार की परिभाषा लिखनी है उदाहरण सहित, वीर रस की परिभाषा लिखना है उदाहरण सहित, उत्प्रेक्षा अलंकार की परिभाषा लिखिए, उपन्यास किसे कहते हैं, दो उपन्यासकारों के नाम, संस्मरण किसे कहते हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर तेरह है, ये क्वेश्चन नंबर चौदह देख लीजिए। ठीक है, लेखक ने उपभोक्ता संस्कृति को हमारे समाज के लिए चुनौती क्यों कहा है। चलिए इसके बाद में यहाँ से देखिए, महादेवी वर्मा की भाषा शैली की विशेषता बतानी है, प्रेमचंद की दो रचनाओं के नाम बताने हैं, उपसर्ग और प्रत्यय में अंतर, यहाँ पर देखिए निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखना है, खरीद बिक्री बंद हो, ठीक है, यहाँ पर देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, देखिए स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप, अच्छे से कवर कर लीजिएगा। इन सभी का सॉल्यूशन भी बहुत ही जल्दी आने वाला है। ठीक है, यदि अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके रखिएगा, नोटिफिकेशन ऑन करके जरूर रखिएगा। ठीक है, तो ताकि ये सॉल्यूशन वाला जो वीडियो है वो आप तक पहुंच सके, बहुत ही जल्दी आएगा। ठीक है, बिल्कुल भी आपको चिंता नहीं करनी है। ये क्वेश्चन नंबर बाईस है, ये क्वेश्चन नंबर तेईस। ठीक है भैया, तो ये आज मैंने आपको कक्षा नौवीं, ठीक है, कक्षा नौवीं का हिंदी का सेट सी का सॉल्यूशन दिया है। ए और बी का पूरा सॉल्यूशन पहले दे चुके हैं, एक सेट और है सेट डी, चार सेट है, चारों को कवर कर लीजिएगा, अच्छे से पढ़िएगा। यही प्रश्न आपके वार्षिक परीक्षा में आने वाले। फिर मैं अंतिम बार कह रहा हूँ, जो बच्चे वास्तव में, ठीक है, ये देखिए mp board का पेपर है, पिचहत्तर में से पिचहत्तर नंबर जिन बच्चों को चाहिए, ठीक है, देख लीजिएगा, चार सेट है। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में।